नमस्कार दोस्तों, 18 कंपनियों का dividend Buyback Bonus न्यूज़ लगा रहा हूं, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। पहली कंपनी का नाम नेस्ले इंडिया लिमिटेड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस चौबीस हज़ार एक सौ बत्तीस रुपया प्रति शेयर है। यह एक सौ चालीस रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी। इसकी एक्स डेट एक नवंबर है। अगली कंपनी का नाम कोफोर्ज लिमिटेड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस पाँच हज़ार एक सौ आठ रुपया प्रति शेयर है। यह उन्नीस रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी। इसकी एक्स डेट दो नवंबर है। अगली कंपनी का नाम नेस्ले इंडिया लिमिटेड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस चौबीस हज़ार एक सौ बत्तीस रुपया प्रति शेयर है। यह स्टॉक Split करेगी एक अनुपात एक की रेशियो में। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम हिंदुस्तान यूनिलीवर लीवर लिमिटेड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस दो हज़ार पाँच सौ अड़तालीस रुपया प्रति शेयर है। यह अठारह रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी। इसकी एक्स डेट दो नवंबर है। अगली कंपनी का नाम साइंट इंडिया है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार सात सौ बासठ रुपया प्रति शेयर है। यह बारह रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी। इसकी एक्स डेट एक नवंबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एम पी एस लिमिटेड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार सात सौ चौबीस रुपया प्रति शेयर है। यह इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 27 अक्टूबर को रखी है। अगर यह डिविडेंड देती है तो इसकी एक्स डेट 6 नवंबर रहेगी। अगली कंपनी का नाम सुप्रीम इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस चार हज़ार छः सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 30 अक्टूबर को रखी है और इसका एक्स डेट 7 नवंबर है। अगली कंपनी का नाम जिंदल स्टेनलेस लिमिटेड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस चार सौ पचास रुपया प्रति शेयर है। यह एक रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी। इसकी एक्स डेट सत्ताईस अक्टूबर है। अगली कंपनी का नाम एन टी पी सी लिमिटेड है।
इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो सौ उनतीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड रिजल्ट की मीटिंग 28 अक्टूबर को रखी है। दोस्तों, इसी प्रकार का dividend buyback bonus split news पाने के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको स्टॉक मार्केट का कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आपको मिल सके। नेक्स्ट कंपनी का नाम सोनाटा सॉफ्टवेयर लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार एक सौ चार रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी बोनस इशू करने की मीटिंग 25 अक्टूबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम एसबीआई कार्ड्स लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस सात सौ नब्बे रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी बोर्ड मीटिंग 27 अक्टूबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम ध्यानी टाइल्स एंड मार्बल्स है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक सौ पचहत्तर रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस देगी नौ अनुपात पाँच की रेशियो में। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। अगली कंपनी का नाम टाटा मोटर्स लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस छः सौ सड़सठ रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी बोर्ड मीटिंग 2 नवंबर को रखी है। दोस्तों, हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, आप अगर चाहें तो उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि टेलीग्राम पर भी मैं स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट जानकारियाँ देता रहता हूँ और फ्री स्विंग ट्रेडिंग कॉल भी देता हूँ, जिसका टारगेट भी हिट होता है। अगली कंपनी का नाम कोल इंडिया लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ सोलह रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 10 नवंबर को रखी है और अगर यह डिविडेंड देती है तो इसका एक्स डेट 21 नवंबर रहेगा। नेक्स्ट कंपनी का नाम एनएमडीसी लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक सौ इकसठ रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी क्वार्टर टू रिजल्ट की मीटिंग 14 नवंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम रेलटेल लिमिटेड है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो सौ बत्तीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 26 अक्टूबर को रखी है और इसका एक्स डेट 4 नवंबर है। अब L and T finance holdings की news. Quarter two result L and T finance holding ने कमाया पाँच सौ पंचानवे करोड़, छः महीने में दिया बावन परसेंट का रिटर्न। दोस्तों, L and T finance holding quarter two result दूसरी तिमाही में कंपनी का, का कंसोलिडेटेड मुनाफा सालाना आधार पर छियालीस प्रतिशत बढ़कर पाँच सौ पंचानवे करोड़ रुपए रहा। कंपनी ने कुल लोन बुक का अट्ठासी प्रतिशत रिटेल लोन पोर्टफोलियो मिक्स्ड भी हासिल किया है।
L and T finance holding holding quarter two result. देश की leading non banking finance company NBFC में शामिल L and T finance holding limited L T F H ने सितंबर तिमाही के नतीजे जारी किए हैं। दूसरी तिमाही में कंपनी का कंसोलिडेटेड मुनाफा सालाना आधार पर छियालीस प्रतिशत बढ़कर पाँच सौ पंचानवे करोड़ रुपए रहा। कंपनी ने कुल लोन बुक का अट्ठासी प्रतिशत रिटेल लोन पोर्टफोलियो मिक्स्ड भी हासिल कर लिया है, जो लक्ष्य 2026 के तहत निर्धारित 80 प्रतिशत रिटेलाइजेशन के टारगेट से अधिक है। कंपनी के लक्ष्य 2026 के अधिकांश टारगेट लगभग तीन साल पहले ही हासिल कर लिए हैं। कंपनी का customer facing application Planet app, जिसे वित्त वर्ष 2022 की चौथी तिमाही में में सॉफ्ट लॉन्च किया गया था, अपने ग्राहकों के लिए एक शक्तिशाली डिजिटल चैनल चैनल के रूप में उभरा है और अब तक शक्ति साठ लाख डाउनलोड के आंकड़ा को पार कर चुका है। वित्त वर्ष 2024 की सितंबर तिमाही में कंपनी का रिटेल डिस्टर डिस्बर्समेंट सालाना आधार पर 32 प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए रहा। यह तिमाही डिसबर्समेंट शुरुआत के बाद रिटेल फाइनेंस एलटीएफएच द्वारा अब तक का सबसे अधिक है और सभी रिटेल सेगमेंट में मजबूत ग्रोथ चलते रही है। रिटेल बुक अब उनहत्तर हज़ार चार सौ सत्रह करोड़ रुपये हो गई है, जो 30 सितंबर 2022 को समाप्त तिमाही की तुलना में 33 प्रतिशत अधिक है। तिमाही के दौरान एलटीएफएच ने अपने होलसेल बुक को तेजी से कम करने की रणनीति जारी रखी है। होलसेल बुक में सालाना आधार पर छिहत्तर प्रतिशत की कमी आई है और यह लक्ष्य 2026 टारगेट के अनुरूप अड़तीस हज़ार अंठावन करोड़ रुपये में नौ हज़ार तीन सौ अठारह करोड़ रुपये रह गया। यह लक्ष्य 2026 के तहत टॉप रिटेल फाइनेंस कंपनी बनने की दिशा में गति प्राप्त कर रहा है। डिबर्समेंट में 32 प्रतिशत की ग्रोथ। कंपनी की तिमाही नतीजे पर L and T finance holding limited managing director और सीईओ दीनानाथ दुभाषी ने कहा, लक्ष्य 2026 के अधिकांश टारगेट को हासिल करने के बाद मुझे यह घोषणा करते हुए बेहद खुशी हो रही है कि हमने एक टॉप रिटेल फाइनेंस कंपनी बनने की दिशा में ट्रांसफॉर्मेशन को जारी रखा है। तिमाही के दौरान एलटीएफएच न सिर्फ 8 प्रतिशत के रिटेल पोर्टफोलियो मिक्स तक पहुँच गया, बल्कि सालाना आधार पर 32 प्रतिशत की ग्रोथ दर्ज करते हुए तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का अब तक का सबसे अधिक तिमाही रिटेल डिसबर्समेंट भी हासिल किया है।
इस उपलब्धि का श्रेय एक तरफ रिटेल एसेट बुक को मजबूती से बढ़ाने और दूसरी तरफ होलसेल बुक में तेजी से कमी सुनिश्चित करने की दोहरी रणनीति को दिया है, जबकि हमने टॉप क्लास की एसेट क्वालिटी को बनाए रखा है। छः महीने में बावन प्रतिशत का return. L and T finance holding के शेयर ने निवेशकों को तगड़ा रिटर्न दिया है। छः महीने में शेयर बावन प्रतिशत उछला है, एक साल में तिहत्तर प्रतिशत चढ़ा है, एक महीने में शेयर दस फीसदी से ज़्यादा बढ़ा है, जबकि इस साल अभी तक शेयर में बावन दशमलव पचहत्तर फीसदी की तेजी आई है। बीस अक्टूबर 2023 को शेयर एक सौ सैंतीस रुपया पच्चीस पैसा पर बंद।